हेलो फ्रेंड्स, <clears throat> कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त। तो देखो, आज हम पेपर लेके आए हैं। अभी 12 मार्च को technical ASSISTANT PROFESSOR का पेपर हुआ था, जिसमें जो जीएस का पेपर है उसका हम आपके साथ यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं। पूरा का पूरा पेपर करूँगा मैं। सबसे पहले मैं बता देता हूँ, ये मेरी एक स्टूडेंट थी जिसका पेपर है और उनके टोटल बयासी क्वेश्चन सही है। यहाँ पर कितने क्वेश्चन? बयासी क्वेश्चन सही है। और ज़्यादा लंबा टाइम नहीं हुआ था इनको जुड़े हुए मेरे से, ठीक है। और बिल्कुल रियलिटी है, ये ऑलरेडी बैंक में है, इनकी जॉब है बैंक में, और उसके साथ साथ ये इसकी तैयारी भी कर रही थी, ड्यूटी भी जाती थी, उसके साथ साथ ये जो टाइम बचता था उसमें वीडियोस वगैरह देखती थी। और उसके बाद अलावा जो मैंने सात साढ़े सात हज़ार के क्वेश्चन दिए थे, मॉडल पेपर दिए थे, करंट दिए थे, इनको इन्होंने बहुत अच्छे से पढ़ा था, ठीक है। तो ये था ओवरऑल, ठीक है। तो आपको पता है कि एक पहले सबसे पहले तो बता दूँ, आईआईटी की स्टूडेंट थी, आईआईटी से, सॉरी एनआईटी से इन्होंने बीटेक की थी और उसके बाद ये बैंक में जॉब कर रही है प्रेजेंट टाइम में, ठीक है। और फिर उसके बावजूद यहाँ पर बयासी क्वेश्चन सही करना, और वो भी जॉब भी जाना, साथ के साथ में पढ़ाई भी करना, एक बहुत ही मेहनत का काम होता है। तो आप इससे ये भी अनुमान लगा सकते हो कि या तो इन्होंने बहुत एक्स्ट्रा मेहनत की होगी या फिर इन्होंने बहुत बेस्ट कंटेंट पढ़ा होगा, ठीक है। और इसके फॉर्म भी अब भी निकले थे, अपने जो RPSC का पेपर होगा इसी के साथ इसके फॉर्म निकले थे। ज़्यादा लंबा टाइम नहीं मिला इनको तैयारी का, ठीक है, वरना और भी ज़्यादा ये अपना स्कोर करती। साथ ही साथ ये ड्यूटी जाती थी, इन्होंने एक दिन की भी छुट्टी नहीं ली, ठीक है। तो बहुत अच्छा स्कोर किया इन्होंने। बयासी क्वेश्चन सही करना एक बहुत बड़ी बात होती है। इकतालीस नंबर आ रहे हैं इनके, ठीक है। मैंने आंसर की मैच की है, सारा का सारा आपके साथ रहेगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये सारा सिस्टम था। तो इन्होंने, मैं इनका वीडियो भी बनाऊंगा, एक बार रिजल्ट आ जाने दो, ठीक है। उसके बाद मैं इनका वीडियो बनाऊंगा, हंड्रेड परसेंट इनका इंटरव्यू कॉल होगा, बिल्कुल श्योर है। और हो सकता है ये सिलेक्शन तक भी पहुंच जाए, क्योंकि इनका जो सब्जेक्ट का पेपर है उसकी बहुत अच्छी तैयारी है जो आगे आगे होने वाला है, ठीक है। तो इन्होंने बिल्कुल रियलिटी जो साढ़े सात हज़ार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो पढ़े थे, बहुत अच्छे से उनको रट दिया था इन्होंने ज़बरदस्त तरीके से। मैंने जो करंट दी थी उसको रट दिया था। ये मेरे अलावा जो मैंने कंटेंट दिया था उसके अलावा इन्होंने कुछ नहीं पढ़ा, वीडियोस देखती थी ये, ठीक है। तो यह है सारा का सारा सिस्टम। तो चलो अब हम अपनी क्लास की शुरुआत करते हैं, मैं बता देता हूँ। देखो सबसे पहले, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर हम यहाँ पर कुछ बातें लिखी हुई हैं कि प्रश्न पत्र पुस्तिका एवं उत्तर पत्र की पेपर सील या पॉलीथीन बैग को खोलने पर अभ्या-, परीक्षार्थी यह सुनिश्चित कर ले कि उसके प्रश्न पुस्तिका पर वही प्रश्न पत्र पर, पुस्तिका संख्या अंकित है जो उत्तर पत्रक पर अंकित है। इसमें कोई भिन्नता तो हो तो परीक्षार्थी वीक्षक से दूसरा प्रश्न पत्र प्राप्त कर ले, ऐसा सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी अभ्यर्थी की है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ बातें दी हुई हैं कि सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, सभी प्रश्नों के अंक समान हैं, प्रत्येक प्रश्न का केवल एक ही उत्तर दीजिए, आपको हर एक क्वेश्चन का केवल एक ही उत्तर देना है, ठीक है। यह भी आपको ध्यान में रखना है। वो तो ऑलरेडी आपको पता है वैसे कि आंसर केवल एक ही देना है, लेकिन इन्होंने इनका जो एक रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि ये अपना सारा का सारा जवाब दें, ठीक है। तो इन्होंने बाकायदा लिख दिया है कि केवल आपको एक ही आंसर देना है। कुछ लोग क्या करते हैं, दो दो आंसर भर देते हैं, गोले बनाने होते हैं यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से गोले बनाने होते हैं। तो कुछ लोग क्या करते हैं, दो गोले बना देते हैं, भर देते हैं, तो उस स्थिति में वो क्वेश्चन रिजेक्ट माना जाता है। तो प्लीज़ एक ही आंसर दें। इसके अलावा यहाँ पर लिखा हुआ है, एक से अधिक उत्तर देने की दशा में प्रश्न को के उत्तर को गलत माना जाएगा। प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प उत्तर दिए हैं जिनमें क्रमशः एक दो तीन चार अंकित किया गया है। अभ्यर्थी सही उत्तर निर्दिष्ट करते हुए उसमें केवल एक गोले या बबल को उत्तर पत्रक पर नीले ब्लो पॉइंट से गहरा करें। आपको नीला बॉल पेंट पॉइंट पेन लेके जाना है वहाँ पर। ओ एम आर उत्तर पत्रक उत्तर पत्रक इस परीक्षा पुस्तक के अंदर रखा है। जब आपको परीक्षा पुस्तिका खोलने को कहा जाए तो उत्तर पत्रक निकालकर ध्यान से केवल नीले बॉल पॉइंट को विवरण भरें, ठीक है। प्रत्येक उत्तर प्रत्येक गलत उत्तर के लिए प्रश्न अंक का एक बटा तीन भाग काटा जाएगा। ध्यान रखना यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग वन अपॉन थ्री है और यहाँ पर एक क्वेश्चन आधे नंबर का है, ठीक है। गलत उत्तर से तात्पर्य अशुद्ध उत्तर या किसी भी प्रश्न के एक से अधिक उत्तर से है, ठीक है। किसी भी प्रश्न से संबंधित गोल या बबल को खाली छोड़ना उत्तर गलत नहीं माना जाएगा, ठीक है। मोबाइल फोन या इलेक्ट्रॉनिक यंत्र को परीक्षा हॉल में प्रयोग पूर्णतः वर्जित है। यदि किसी अभ्यर्थी के पास ऐसी कोई वर्जित सामग्री मिलती है तो उसके विरुद्ध आयोग द्वारा नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। कृपया अपना रोल नंबर ओएमआर पत्रक पर सावधानी पूर्वक भरें। गलत अथवा अपूर्ण रोल नंबर भरने पर पाँच अंक कुल प्राप्तांक से काट लिए जाएँगे, ठीक है। यदि किसी प्रश्न में किसी प्रकार की कोई मुद्रण या तथ्यात्मक प्रकार की त्रुटि हो तो प्रश्न के अंग हिंदी तथा अंग्रेजी रूपांतरण में से इंग्लिश रूपांतरण को शुद्ध माना जाएगा। चेतावनी, अगर कोई अभ्यर्थी नकल करते हुए पकड़ा गया तो उसके पास कोई अनधिकृत सामग्री पाई जाती है तो उस अभ्यर्थी के विरुद्ध पुलिस में प्राथमिक प्राथमिकी दर्ज कराते हुए विविध नियमों प्रावधानों के तहत कार्रवाई की जाएगी। साथ ही विभाग ऐसे अभ्यर्थी को भविष्य में होने वाली विभाग की समस्त परीक्षाओं से वर्जित कर सकता है, ठीक है। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शन थे, ठीक है। पेपर एक एवरेज लेवल का पेपर था। आप जब आप पढ़ोगे पेपर तो आपको पता चल जाएगा कि पेपर किस लेवल तक था, पेपर कितना एवरेज था, ठीक है। और मैंने सभी पेपरों की यहाँ पर आंसर की, सभी क्वेश्चनों की आंसर की प्रोवाइड करवाई है। इसके अलावा यदि देखो मैं एक आपको बहुत सारी बार इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका, फिर से मैं बता रहा हूँ, अब जो टाइम बचा हुआ है, अब तक आपने बहुत अच्छी तैयारी की होगी, ठीक है। एक वो लोग हैं जिनकी अभी तक बहुत अच्छी तैयारी नहीं है, ठीक है, तो अब पेपर चार अप्रैल को होगा, बिल्कुल फिक्स है। और आप अपनी सुधार जो तैयारी है उसमें सुधार लाना चाहते हो, क्या लाना चाहते हो आप अपनी तैयारी में यदि सुधार लाना चाहते हो, यदि आप निखार लाना चाहते हो, तो आप मेरा बैच ले सकते हो। मात्र तीन सौ रुपये में मिल जाएगा आपको। ये कॉन्टैक्ट नंबर है अठहत्तर इक्यानवे पैंतीस जीरो चार सत्तर। देखो पेपर एक एवरेज पेपर आया था यहाँ पर। एवरेज पेपर बोले तो मतलब कोई भी कैंडिडेट, मैं अपनी नहीं बोल रहा, यदि किसी भी कैंडिडेट ने एक बहुत सही ढंग से पढ़ा है तो वहाँ से पेपर बना है, ठीक है। लेकिन एक सबसे बड़ी बात क्या थी, पहले हमें पेपर होने से पहले, क्योंकि एग्जाम जैसे फॉर्म भरे जा रहे थे उस टाइम एग्जाम डेट फिक्स नहीं थी, तो हर टॉपिक के बहुत बहुत लंबे वीडियोस बनाए गए थे अदर संस्थाओं के द्वारा। जैसे एक ही टॉपिक के पाँच पाँच छः छः घंटे की वीडियो बना दी, राजस्थान ज्योग्राफी अस्सी घंटे की बना दी, राजस्थान पॉलिटिकल साइंस पचास साठ घंटे की बना दी, ठीक है। तो उन्होंने बहुत डिटेल से बनाया था, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। हमने क्या किया, टोटली अस्सी घंटों में सारा एवरेज चीज़ें डाल दी। अस्सी घंटे की हमने क्लास रिकॉर्ड करवाई अलग-अलग फैकल्टीज़ के द्वारा, और वहाँ पर हमने बहुत बेस्ट जो एवरेज कंटेंट है ना वो वहाँ पर डाल दिया, ठीक है। और रियलिटी आप जब पेपर सोल्व करोगे, यदि आप पहले से ऑलरेडी बैच ले रखे हो तो आपको खुद को पता चल गया होगा कि पेपर कैसा आ रहा है, ठीक है। बिल्कुल एवरेज पेपर आ रहा है। और यहाँ पर अब ज़्यादा ज़रूरी है आपको एक एवरेज तरीके से पढ़ाई करने की, ठीक है। जीएस का पेपर होगा थोड़ा सा डिफिकल्ट आएगा, बाकी ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट आएगा, बोल बस थोड़ा सा डिफिकल्ट आएगा, ठीक है। तो अब आपको एक एवरेज कंटेंट पढ़ने की ज़रूरत है, कम टाइम में आपको एक बहुत बेस्ट और बहुत सेलेक्टेड कंटेंट की ज़रूरत है, ठीक है। तो मैं आपको वो सेलेक्टेड कंटेंट प्रोवाइड करवाऊंगा। दूसरी सबसे मेन बात, इस पेपर का मैं एक थोड़ा सा वो बता देता हूँ। यहाँ पर बत्तीस क्वेश्चन करंट के आए थे, अट्ठाईस क्वेश्चन राजस्थान ज्योग्राफी के आए थे, बाईस क्वेश्चन राजस्थान पॉलिटिकल साइंस के आए थे, ठीक है। आप यदि और जगह से कोचिंग ले रहे हो, और जगह से बैच ज्वाइन कर रखे हो, वहाँ पर आपको करंट नहीं पढ़ाया गया होगा। मेरे पास यहाँ पर करंट का केवल कॉलेज लेक्चर के लिए कंटेंट अवेलेबल है, केवल करंट का, केवल कॉलेज लेक्चर के लिए। जीएस का तो है ही, लेकिन यदि कोई कैंडिडेट चाहता है कि सर हमारी जीएस की बहुत अच्छी तैयारी है, हमारा जो बस करंट है वो सही हो जाए, हमारी करंट की कॉलेज लेक्चर बेस पर इतनी अच्छी तैयारी नहीं है, तो आप करंट का भी पीडीएफ ले सकते हो। स्पेशली करंट का पीडीएफ आपको दो सौ रुपये में मिल जाएगा, मात्र दो सौ रुपये में आपको कंप्लीट करंट मिल जाएगा, और मात्र तीन सौ रुपये में आपको सात हज़ार प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, पंद्रह मॉडल पेपर, इसके अलावा कंप्लीट करंट, ये सारा मिल जाएगा। साथ ही साथ दो सौ रुपये का लो चाहे तीन सौ रुपये का लो, आपको सारी की सारी दो हज़ार उन्नीस की, दो हज़ार बीस की जितनी भी योजना वगैरह है वो सारी की सारी मिल जाएंगी, ठीक है। कुछ क्वेश्चन इस पेपर में पुरानी योजनाओं से बने हैं तो वो भी मिल जाएगा, आप सारा सब कुछ ले सकते हो। नाम मात्र चार्ज है, बहुत शानदार तरीके का कंटेंट है। एक तरीके से कहूँ कि यदि आप बचे हुए टाइम में एक सही वे में तैयारी करके और अपना जो स्कोर है उसमें एक बहुत बड़ी छलांग लगाना चाहते हो, आपका जो वर्तमान समय में स्कोर हो रहा है उससे आप एक बहुत बड़ी छलांग लगाना चाहते हो बचे हुए टाइम में तैयारी करके, तो आप जरूर बैच ज्वाइन करें। कोई ज़्यादा फीस है नहीं, नाम मात्र फीस है, ठीक है। मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा कि आप बैच ज्वाइन करो ही, आपको अच्छा लगे तो ज्वाइन कर सकते हो, अच्छा नहीं लगे तो आप आपके अकॉर्डिंग जैसा भी हो, लेकिन अच्छा पढ़ना है हमें, ठीक है। अब हम क्वेश्चन लेके चलते हैं। राजस्थान में जिला ग्रामीण विकास अभिकरणों का विलय जिला परिषदों में कब हुआ था? तो वो हुआ था 2003 में। राजस्थान राज्य सूचना आयोग का गठन किस तारीख को किया गया था? 18 अप्रैल 2006 को। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। राजस्थान लोक सेवा आयोग के प्रधान, देखो ये इंग्लिश मीडियम से थे, ठीक है, लेकिन अब आप बोलोगे कि सर ये इंग्लिश मीडियम से तो आपका बैच कैसे लिया, आपका बैच तो हिंदी मीडियम में था। देखो कुछ ही लोग होते हैं जो प्रॉपर इंग्लिश मीडियम में होते हैं, मोस्टली कैंडिडेट क्या होते हैं, इंग्लिश मीडियम वाले हिंदी को बहुत अच्छे से समझते हैं। दूसरा कारण, क्योंकि इंग्लिश मीडियम में कोई बैच है नहीं, कोई भी बैच नहीं है इंग्लिश मीडियम में, तो इसलिए इंग्लिश मीडियम के लोगों को भी यदि पढ़ना है तो वो हिंदी मीडियम का ही बैच ज्वाइन कर रहे हैं। तो ये बैंक की तैयारी की हुई थी, एक लोकल एरिया से हैं, ठीक है, तो इनका बहुत अच्छा हिंदी भी था, ठीक है, तो इनको हिंदी भी बहुत अच्छे समझ में आती है, तो इन्होंने हिंदी से अच्छे से सब कुछ एडजस्ट कर लिया, ठीक है। राजस्थान लोक सेवा आयोग के, राजस्थान लोक सेवाओं के प्रदान की गारंटी अधिनियम 2011 किस तारीख से प्रवृत्त हुआ? वो हुआ था 14 नवंबर 2011। उसके बाद राजस्थान में जन सूचना पोर्टल के पहले चरण का उद्घाटन किया गया, कब किया गया था? अगस्त 2019 में। कब? अगस्त 2019 में। ध्यान रहे, आंसर वही माने जो मैं बताऊंगा। यहाँ पर जो सी लिखा हुआ है, इस सी का मतलब आंसर नहीं है, यहाँ पर सी का मतलब है कि ये किसका क्वेश्चन है, एक करंट अफेयर का क्वेश्चन है। किसका है? एक करंट अफेयर का क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद मैं बताऊं, जैसे ये पॉलिटिकल साइंस का क्वेश्चन, यहाँ पर मैंने पी लिख दिया, बाकी आंसर मैं बताता चल रहा हूँ। राजस्थान संपर्क पोर्टल का उपयोग किया जा सकता है सामाजिक अन्वेषण अंकेक्षण मंच के रूप में आरटीआई के तहत सूचना एकत्र करने के लिए शिकायत निवारण प्रणाली के रूप में। तो यहाँ पर आएगा आंसर शिकायत निवारण प्रणाली के रूप में। किसके रूप में? शिकायत निवारण प्रणाली के रूप में। फिर थोड़ा आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर है राजस्थान में कृषि भूमि के स्वामित्व संबंधित जानकारी हेतु कौन सी ऐप विकसित की गई? तो वो ऐप थी भाई साहब कौन सी? धरा ऐप। कौन सी ऐप? धरा ऐप। मैंने जो करंट का पीडीएफ दिया था उसमें स्टार्ट का क्वेश्चन यही है, ठीक है। उसके बाद राजस्थान सरकार के सरकारी नौकरी में खिलाड़ियों के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान है? तो वो है दो परसेंट का, ठीक है। ध्यान रहे समीक्षा से और बजट से क्वेश्चन आएंगे। इस पेपर में समीक्षा बजट से क्वेश्चन नहीं बना, 2000 जो अब नई समीक्षा नई बजट है इससे क्वेश्चन नहीं बना, क्योंकि पेपर में दस, सोलह जनवरी तक का करंट इन्होंने इंक्लूड किया है। पेपर में इन्होंने 16 जनवरी तक का करंट इंक्लूड किया है। लेकिन ध्यान रहे अपना जो पेपर होगा 4 अप्रैल को, उसमें समीक्षा और बजट से क्वेश्चन आएंगे जो हाल ही में जारी हुई है, ठीक है। तो आप यदि बैच ज्वाइन करते हो तो आपको समीक्षा और बजट भी मिल जाएगा, ठीक है, इसी में आपको समीक्षा दो सौ रुपये का लोगे तो उसमें भी बजट समीक्षा मिल जाएगा, और यदि आप तीन सौ वाला लेते हो तो वहाँ भी आपको बजट और समीक्षा मिल जाएगा। ठीक है, राजस्थान सरकार ने सरकारी नौकरी में खिलाड़ियों के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया? तो वो है दो परसेंट। हाल ही में राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो वो है हरिप्रसाद शर्मा। ठीक है, ये मैंने अपना जो अभी का क्वेश्चन है, ये अभी का करंट है, ये 2020 लास्ट का। ठीक है, श्री पद्म श्री पुरस्कार विजेता जोधपुर के लाखा खान को किस क्षेत्र में कार्य करने हेतु यह पुरस्कार प्रदान किया गया? तो इनको मिला था संगीत कला। उसके बाद में है राजस्थान के किस विद्यार्थी को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 से प्राप्त हुआ? तो राजस्थान के विद्यार्थी थे आनंद। आनंद को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार मिला था और देश में टोटल 32 स्टूडेंटों को मिला था, जिसमें राजस्थान का आनंद शामिल था। राजस्थान में शीघ्र ही तीसरे सैनिक स्कूल की स्थापना किस जिले में की जा रही है? मैंने जब करंट पढ़ाया था तो वहाँ पर मैंने ये क्वेश्चन पढ़ाया था और वहाँ पर मैंने डिस्कस किया था कि पहला सैनिक स्कूल कौन सा है और दूसरा सैनिक स्कूल कौन सा है। ठीक है, तो यहाँ पर होगा अलवर। अलवर में तीसरा सैनिक स्कूल की खोलने की तैयारी चल रही है। ये लो भाई 16 जनवरी 2021 का करंट कि राजस्थान में कोविड 19 टीकाकरण अभियान कितनी तारीख से शुरू हुआ था? तो ये शुरू हुआ था 16 जनवरी 2021 से। सभी सरकारी योजनाओं की जानकारी हेतु दिसंबर 2020 को किस पोर्टल की शुरुआत राजस्थान में की गई? तो वो था पब्लिक वेलफेयर पोर्टल। कौन सा था? Public welfare portal. उसके बाद मैं बताऊं आपको भाई लोगों, हाल ही में राजस्थान के नए पुलिस महानिदेशक के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? तो वो है एम एल लाठर। कौन है? एम एल लाठर राजस्थान के नए पुलिस महाधि महानिदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। जब आप मेरी करंट की पीडीएफ देखोगे तो उनमें मैं हैंड रिटन लिख के दे रखा हूँ बाकायदा कि हाल ही में कौन किसको नया नियुक्त किया गया है। ठीक है, <coughs> मैंने इसकी एक स्पेशली पीडीएफ बना रखी है कि हाल ही में किसको किस पद के लिए नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो आप यदि आप करंट की पीडीएफ लेते हो मेरी वाली तो आपको वहां पर ये सारी चीजें मिल जाएंगी। ठीक है, किस नई दिल्ली में बहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड फ्लाई पोस्ट पास्ट का नेतृत्व करने वाली पहली महिला पायलट स्वाति राठौड़ राजस्थान के किस जिले से थी? तो वो थी भाई साहब नागौर की। कहाँ की थी? नागौर की थी। कहाँ की थी? नागौर की थी। अब थोड़ा आगे चलो प्यारे साथियों। उसके बाद राजस्थान के किस स्थान पर सीताफल उत्कृष्टता केंद्र का लोकार्पण हुआ? तो वो है चित्तौड़गढ़। किसमें? चित्तौड़गढ़ में। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में प्रथम रासो दिवस का आयोजन कब हुआ था? तो वो हुआ था भाई साहब 15 अक्टूबर 2020 को। कब? 15 अक्टूबर 2020 को।
थोड़ा आगे चलते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है महात्मा गांधी की 150वीं जयंती वर्ष में उनके न्यास न्यासिता के सिद्धांत से प्रेरित होकर राजस्थान के राजकीय महाविद्यालयों में कौन सा अनिवार्य पाठ्यक्रम प्रारंभ किया गया? तो वो है आनंदम। कौन सा पाठ्यक्रम? आनंदम। खिलाड़ी अनु अरुण शर्मा, भानुज डाबी, क्षितिज श्रीवास्तव, मानव महतो, माहिर मुलानी संबंधित है कराटे खेल से। कौन से खेल से? कराटे वाले खेल से। राजस्थान के राज्य खेल 2020 का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो वो हुआ है जयपुर में। पश्चिमी राजस्थान उद्योग हस्तशिल्प उत्सव 2020 का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो वो हुआ है जोधपुर में। उसके बाद बात की जाए, राजस्थान देश का पहला राज्य है जहाँ राजकीय विद्यालयों में नो बैग डे लागू किया गया, तो इससे इसके लिए निर्धारित दिन है। तो ये कब निर्धारित दिन है? शनिवार को नो बैग डे लागू किया गया। राजस्थान का वह स्थान जहाँ रंगीन मछली एक्वेरियम गैलरी और ब्रांडिंग यूनिट का लोकार्पण हुआ, तो वो है बिसलपुर में। कहाँ पर? बिसलपुर में। उसके बाद मैं बताऊं, राजस्थान की इंदिरा रसोई योजना के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करो। तो राजस्थान की जो इंदिरा रसोई योजना थी उससे संबंधित कथन है, जैसे इसका शुभारंभ हुआ था 20 अगस्त 2020 को। देखो मेरा जो नोट्स लोगे ना, उसकी एक सबसे बड़ी खासियत ये है, जो भी योजना का मैं यदि वहां पर डिस्कस करूंगा तो उस योजना का बारे में मैंने कंप्लीट बता दिया। मतलब यदि किसी भी योजना का मैंने डिस्कस किया, सपोज that Indira रसोई योजना है, तो इसकी मैंने सारी जड़ तक खोल दी, मतलब एक भी इससे रिलेटेड ऐसी बात नहीं छोड़ी जो मैंने नहीं लिखाई हो। तो आप यदि वो करंट के नोट्स लेते हो, आप मेरा जीएस का नोट्स लेते हो, तो आपको ये भी बेनिफिट मिलने वाला है। यदि इस तरीके से डिटेल से क्वेश्चन पूछता है और आप यदि मेरे करंट पढ़ते हो तो आप किसी भी हाल में क्वेश्चन गलत नहीं करने वाले। क्यों? क्योंकि मैंने वहां पर जिस भी क्वेश्चन का डिस्कस किया है उसका पूर्ण रूप से विवरण किया है। जैसे अब भी क्वेश्चन आया था थोड़े दिन पहले, थोड़ी देर पहले कि पुलिस महानिदेशक नए किसको नियुक्त किया गया, तो मैंने करंट कैसे तैयार किया मैं बता देता हूं एक बार, पिछले क्वेश्चन पर ले जाकर आपको बता देता हूं, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। ठीक है, जैसे वापस हम इस क्वेश्चन पर चलते हैं और यहाँ से मैं बताता हूँ कि मैंने किस तरीके से क्या तैयार किया है। एक मिनट का टाइम लगेगा। जैसे ये क्वेश्चन है कि राजस्थान के नए पुलिस महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया, तो मैंने क्या-क्या तैयार किया है बताता हूं मैं। इससे पहले ये तो कौन है वर्तमान समय में, इससे पहले कौन थे, ठीक है, इससे पहले कौन थे, अब वो क्या कर रहे हैं, ये इससे पहले क्या करते थे, ठीक है, ये कहां से हैं, इससे पहले थे वो कहां से थे, ये क्वेश्चन इंक्लूड किया है। सपोज that मैंने ये क्वेश्चन सोल्व करवाया, वहां पर सारे क्वेश्चन हैं, ये मैं बता रहा हूं आपको मैंने कैसे सोल्व किया है, बहुत हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। जैसे एम एल लाठर के बारे में की जाए जो पुलिस महानिदेशक के रूप में नियुक्त किए गए हैं, तो इससे पहले पुलिस महानिदेशक कौन थे, ठीक है, जो पहले पुलिस महानिदेशक थे वो वर्तमान समय में कौन से पद पर कार्यरत हैं, ठीक है। एम एल लाठर जो वर्तमान समय में नए पुलिस महानिदेशक हैं वो इससे पहले किस पद पर थे, ठीक है। एम एल लाठर कौन से जिले से संबंध है, संबंधित है, कौन से राज्य से संबंधित है, इनका जन्म कहाँ से हुआ है, और इससे पहले थे उनका जन्म कहाँ पर हुआ था, कौन से स्टेट से संबंधित है। ये सारी बातें मैंने इंक्लूड की हैं क्योंकि अभी जो राजस्थान पुलिस का पेपर हुआ था उसमें राज्यपाल के बारे में पूछा गया था कि वर्तमान समय में जो राज्यपाल हैं वो कहाँ के हैं, ठीक है, इससे पहले जो राज्यपाल थे वो कहाँ के थे। इस तरीके के क्वेश्चन पूछता है। तो मैंने भाई बहुत जड़ से लिया है सारी चीज़ें। आपका यह है ओवरऑल क्वेश्चन ज़्यादा मिलने का सबसे बड़ा कारण यही है मेरे यहाँ से, क्योंकि मैंने कोई भी टॉपिक लिया उसको बिल्कुल जड़ से ख़त्म किया है, ठीक है। अब जैसे ये नो बैग डे ये कब लागू किया गया था, किसके द्वारा लागू किया गया था, इसका लोकार्पण किसने किया था, कहाँ शुरू हुआ था सबसे पहले, ये सारी चीज़ें मैंने इसकी जड़ से बता दी वहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा बिसलपुर के बारे में बताया दिया मैंने, इंदिरा रसोई योजना के बारे में बता देता हूँ। इसकी तीन बातें थी। पहली बात तो यह है कि इसका शुभारंभ 20 अगस्त 2020 को हुआ। इसका मेन जो मोटिव था वो था कि कोई भी भूखा ना सोए, ठीक है। मात्र आठ रुपए में भोजन उपलब्ध करवाया जा रहा था इसके तहत, और यह सभी ग्राम पंचायतों में संचालित हो रही है। ये बात यहाँ पर गलत है, ये सभी ग्राम पंचायतों में संचालित नहीं हो रही है, ठीक है। तो इस योजना के बारे में मैंने सब कुछ बता दिया कि ये कब शुरुआत की गई थी, इसकी शुरुआत किसने की थी, इसकी शुरुआत कौन से जिले से हुई थी, इसकी शुरुआत कौन से जिले से हुई थी, इसकी शुरुआत किसने की थी, वर्तमान समय में ये कितने जिलों में कार्यरत है, ठीक है। ऐसे मैंने इसके बारे में फुल, इसमें जो खर्चा हो रहा है, भाई साहब इसमें खर्चा भी हो रहा है, तो वो खर्चा कौन दे रहा है भाई, खाना बना के दे रहा है तो वो खाना बनाने के लिए जो खर्चा आ रहा है वो कौन सी सरकार दे रही है भाई, इसमें केंद्र सरकार भी हेल्प कर रही है या केवल राज्य सरकार ही दे रही है। यदि यहाँ पर केंद्र सरकार भी दे रही है तो वो कितना परसेंट दे रही है, ठीक है। इस तरीके से मैंने इसको कंप्लीट करवाया, तो उससे आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। राजस्थान पर्यटन नीति 2020 कब लागू की गई थी? 9 सितंबर 2020 को। उसके बाद सॉरी ये क्वेश्चन कुछ थे बीच के क्वेश्चन, ये फोटो खींचते टाइम थोड़ा गलत हो गया काम, तो ये तीन चार पाँच क्वेश्चन है जो यहाँ पर सही ढंग से नहीं दिख रहे। उसके बाद हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। वैसे मैंने पीडीएफ डाल दी है जो पेड लोग थे उनके पास में। अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह राजस्थान में किस स्थान पर प्रारंभ हुआ था? नसीराबाद में हुआ था, ठीक है। तो ये वो सर बहुत शानदार तरीके से पढ़ा रखे हैं सारी चीजें। तारपी वाद्य यंत्र का प्रयोग मुख्यतः किस जाति के द्वारा किया जाता है? तो वो है कथोड़िया जनजाति के द्वारा। खवादा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के गुरु का नाम बताइए, तो उनका नाम था ख्वाजा उस्मान हारूनी।
उसके बाद बात की जाए कि राजस्थानी का स्वतंत्र भाषा के रूप में वैज्ञानिक विश्लेषण प्रस्तुत करने वाले प्रथम विद्वान कौन थे? तो वो थे जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन। उस दुर्ग का नाम बताओ जिसे अबुल फजल ने बख्तरबंद कहा, तो वो है रणथंभौर का दुर्ग। ठीक है, और मैं दोबारा से बोल रहा हूं, जिन लोगों को केवल करंट चाहिए वो करंट ले सकते हो, मात्र दो सौ रुपये में आपको कंप्लीट करंट मिल जाएगा। कंप्लीट क्या मिल जाएगा आपको? क्या मिल जाएगा? कंप्लीट नीति योजनाएं मिल जाएंगी, बिल्कुल जड़ से मिल जाएंगी। ठीक है, ध्यान रहे बत्तीस क्वेश्चन करंट के आए थे, मतलब सोलह क्वेश्चन सोलह नंबर का करंट था यहाँ पर। ठीक है, और जीएस भी लेना चाहो तो जीएस भी ले लो, बहुत धुआंधार बहुत धमाकेदार कंटेंट है, केवल कॉलेज लेक्चर के लिए। यह है कॉन्टैक्ट नंबर अठहत्तर इक्यानवे पैंतीस जीरो चार सत्तर। ठीक है भाई लोगों, उसके बाद हम यहाँ पर बात की जाए गुण भाषा हेम कवि, गुण रूपक केवदास, राज रूपक वीरभान, सूरज प्रकाश अभय सिंह। रसिया की छतरी अभिलेख का नाम उत्कीर्ण है नर वर्मा गोहिल में। कुंभलगढ़ दुर्ग का प्रमुख शिल्पकार कौन था? तो वो थे मंडन। श्रीलाल जोशी किस कला से संबंधित हैं? फड से। ठीक है, राजस्थान में पर्यटन का उद्योग का दर्जा किस वर्ष में मिला था? राजस्थान में पर्यटन को उद्योग का दर्जा किस वर्ष मिला था? 1989 में। मत्स्य संघ में कौन सा राज्य सम्मिलित नहीं है? झालावाड़। अलवर चित्र शैली के वह कौन से कलाकार थे जिन्होंने महाराजा मंगल सिंह के समय हाथी दांत के फल को पर सूक्ष्म चित्र बनाए? तो वो थे मूलचंद और उदयराम। मुड़िया लिपि के अक्षरों के आविष्कारकर्ता किसे माना जाता है? तो वो है टोडरमल। हम्मीर हट के लेखक कौन है? वो है चंद्रशेखर। दादू पंथ का प्रमुख केंद्र है नारायणा। आगे देखो भाई, यहां पर मिलान कर रखा है मैंने। देखो, देवनारायण मेला भाद्रपद शुक्ल सप्तमी को लगता है, रामदेव जी का मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को लगता है, वीर फताजी का मेला भाद्रपद शुक्ल नवमी को लगता है और तेजाजी का मेला भाद्रपद शुक्ल दसवीं को लगता है। ठीक है, ये सारे फिक्स हैं और इनको मैंने सर से बोला था कि सर जितने भी मेले हैं वो कब लग रहे हैं और कहाँ पर लग रहे हैं, इनकी एक टेबल बनाओ, इनका एक स्पेशली वीडियो बनाओ जिससे कि स्टूडेंट कंफ्यूज ना हो। तो ये आप यदि बैच लेते हो तो वहाँ पर ये सारा बिल्कुल सिस्टम में मिल जाएगा आपको। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं ब्रह्म सिद्धांतों के लेखक ब्रह्मगुप्त ने किस शहर में रहकर गणित संबंधित ज्ञान का प्रसार किया था? वो थे भीनमाल। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में ग्रामीण क्षेत्र लिंगानुपात है 933।
निम्नलिखित में से राजस्थान में सिंचाई का प्रमुख स्रोत है, तो देखो राजस्थान में सिंचाई का सबसे बड़ा स्रोत है कुआं और उसके बाद है नलकूप। मेजा बांध कोठारी नदी पर है और वो भीलवाड़ा में है। मेजा बांध कोठारी नदी पर भीलवाड़ा में। निम्नलिखित में से राजस्थान के थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष कौन सा है? वो था दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे से 2000 के बीच में। राजस्थान के सकल राज्य मूल्यवर्धन में प्रचलित कीमतों पर वर्ष उन्नीस सौ दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बीस में कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र का योगदान था पच्चीस पॉइंट छप्पन परसेंट। कितना? पच्चीस पॉइंट छप्पन परसेंट। उसके बाद देखो, उसके बाद हम थोड़ा आगे चलते हैं। वर्ष 2017-18 में राजस्थान का वानिकी के अंतर्गत क्षेत्रफल राज्य के कुल प्रतिवेदित क्षेत्रफल का प्रतिशत था 8.04 प्रतिशत। राजस्थान में गेहूं एवं दलहन पर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन प्रारंभ किया गया था 2007-8 में। पशु गणना 2019 के अनुसार राजस्थान में देश के कुल पशुधन का भाग है 10.60 परसेंट। स्मार्ट विलेज योजना प्रारंभ हुई थी 2017-18 में। रबी के मौसम में राजस्थान की प्रमुख खाद्यान्न फसल निम्न में से कौन सी है? गेहूं फसल। राजस्थान में नए और अक्षय ऊर्जा मंत्रालय के अनुसार सौर बिजली की क्षमता है 142 गीगावाट। राजस्थान में वर्ष 2018-19 में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत सड़कों का निर्माण किया गया। कितनी सर, कितनी लंबी सड़कों का निर्माण किया गया था बताओ भाई, कितनी लंबी सड़कों का निर्माण किया गया था? वो लंबाई थी भाई साहब पच्चीस सौ इक्यासी किलोमीटर बीटी। ठीक है, उसके बाद हम बात करें मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना की शुरुआत हुई थी 2 अक्टूबर 2011 को। राजस्थान में आशा को आशा सहयोगिनी कहा जाता है क्योंकि वह इसके बीच में संयुक्त कार्य करती है। किसके बीच में? चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग और महिला और बाल विकास के बीच में। किसके बीच में? चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग और महिला और बाल विकास विभाग के बीच में। उसके बाद मैं आगे बात करूं समग्र शिक्षा अभियान के लक्ष्य हैं, तो समग्र शिक्षा अभियान के तीनों के तीनों लक्ष्य हैं। स्कूल शिक्षा में सामाजिक और लैंगिक अंतराल को पाटना, शिक्षा में व्यावसायिकता को बढ़ाना और शिक्षा में गुणवत्ता प्रावधान करना। ठीक है, उसके बाद हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है देखो, फिर वापस ये कुछ क्वेश्चन है, सही ढंग से फोटो नहीं खींच पाई जल्दी के चक्कर में, ये आपको वहां पर मिल जाएंगे, सारा का सारा पेपर मिल जाएगा। ठीक है, इंदिरा रसोई का शुभारंभ किया गया था दो बीस अगस्त 2020 को। ठीक है, इंदिरा रसोई की योजना के बारे में भी मैंने सब कुछ बताया, बिल्कुल जड़ से बताया यार भाई, कुछ भी पूछे जो मैंने योजना पढ़ाई है मोस्टली मैंने सारी योजना शुरू इंक्लूड की है। करंट मेरे से बाहर जा नहीं रहा, उसका कारण ये है क्योंकि करंट एक तो मैंने खुद ने पढ़ाया था, दूसरा कारण सबसे बड़ा कारण क्या है, मैंने वहां पर जो टॉपिक उठाया करंट का उसको जड़ से खत्म कर दिया भाई, उसका कुछ छोड़ा ही नहीं, बना कहाँ से बनाएगा। और कॉलेज लेक्चर के अलावा मैंने किसी एग्जाम का टारगेट नहीं लिया कि भाई चलो हम थोड़ा इंडिया का भी नहीं, यहाँ राजस्थान का करंट आ रहा है तो मेरा केवल राजस्थान का करंट है, यहाँ केवल राजस्थान का करंट आता है, इसलिए केवल राजस्थान का करंट मैंने इंक्लूड किया है। और भाई देखो, कोई ऐसा सोच रहा हो कि यार अब कम टाइम में हम कैसे क्या पढ़ेंगे, बिल्कुल भी टेंशन मत लो। मैं जो कंटेंट दे रहा हूँ वो ऐसा कंटेंट है जिसको आप मतलब शॉर्ट वे का कंटेंट है वो, जिसको हम स्मार्ट वे कंटेंट बोलते हैं, कम टाइम में कम पढ़कर बहुत अच्छा स्कोर करना। किसी का साठ परसेंट का स्कोर हो रहा है, वो अस्सी परसेंट तक छलांग लगाना चाहता है ना, वैसा कंटेंट है। अभी तक किसी ने कुछ नहीं पढ़ा, वो चाहता है कि मेरे सत्तर परसेंट के आसपास नंबर आ जाए, काम बन जाएगा। ले लो भाई लोगों, ज़्यादा चार्ज नहीं है, hundred percent seventy percent plus कुछ जाओगा। और अभी तो टाइम बचा हुआ है इतना कि आप आराम से एक दो बार रिवीजन कर दोगे, क्योंकि मैं बहुत लंबा चौड़ा कंटेंट नहीं दे रहा हूं आपको, ठीक है। राजस्थान में देखो, राजस्थान के निम्न जिलों को पूर्व से पश्चिम दिशा अनुसार सुव्यवस्थित करो। हमें यहाँ पर क्या बताना है, पश्चिम से पूर्व, पूर्व से पश्चिम की ओर बताना है कि सबसे पूर्व में कौन सा है, फिर पश्चिम में कौन सा है। देखो सबसे पूर्व में है करौली, करौली के बाद में कौन आता है, सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर के बाद में कौन आ रहा है, अजमेर, और अजमेर के बाद में कौन आ रहा है, जोधपुर। ठीक है, सवाई माधोपुर, ऑप्शन सी देख लो, सबसे पूर्व में कौन है, करौली, करौली के बाद में सवाई माधोपुर, उसके पश्चिम में कौन है, अजमेर, और सबसे पश्चिम में कौन है, जोधपुर। ठीक है भाई लोगों, थोड़ा आगे चलो। साझा अभियान बाल विवाह मुक्त राजस्थान के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? बाल विवाह के खिलाफ प्रचार अभियान रथ के माध्यम से दौसा जयपुर की ग्राम पंचायतों में किया गया। ठीक है, तो यहां पर डायरेक्ट आंसर बता रहा हूं मैं, ये तीनों बातें याद कर लो। ये तीनों बातें किससे संबंधित है? साझा अभियान बाल विवाह मुक्त राजस्थान के संदर्भ में है। ठीक है, और ये बातें मैंने सारी पढ़ा रखी है ऑलरेडी। ठीक है, क्योंकि एवरेज पेपर आएगी। उसके बाद हम बात करते हैं, यहां पर चौथा डी ऑप्शन गलत है। ठीक है, ऑप्शन डी सही है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। कुंभलगढ़ और गोगुंदा पहाड़ियों के बीच कौन सा पठार है? कुंभलगढ़ की पहाड़ियां राजसमंद में, गोगुंदा की उदयपुर में, उनके बीच में कौन सा है? भोराट का पठार है। ठीक है भाई लोगों, फिर थोड़ा आगे बढ़ो। डेगाना, बिला, बिलाडा, पाली और झालोर भाग है किसका? लूनी बेसिन के। निम्न में से कौन सी नदी सांभर झील में गिरती है? मेंदा नदी। निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा क्षेत्र मानसून में के अरब सागर शाखा से अधिकतम वर्षा प्राप्त करता है? तो वो है कौन सा? उत्तरी पूर्वी। कौन सा? उत्तर एवं उत्तरी पूर्वी क्षेत्र। कौन सा? उत्तर तथा उत्तर पूर्वी क्षेत्र। उसके बाद मैं आगे बात करूं थोड़ा सा, राजस्थान के किस जिले में लाल मिट्टी की अधिकता है? तो वो है बांसवाड़ा। राजस्थान के बांसवाड़ा में सबसे ज़्यादा लाल मिट्टी पाई जाती है। कहाँ पर? राजस्थान के बांसवाड़ा में। उसके बाद हम थोड़ा आगे बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष राजस्थान का राज्य वृक्ष है? सिंपल सा क्वेश्चन था, खेजड़ी। कौन सा था? खेजड़ी। कौन सा है भाई? खेजड़ी है। कौन सा है? खेजड़ी। उसके बाद हम थोड़ा आगे बात करें कि राजस्थान के किस स्थान से चंबल नदी राजस्थान में प्रवेश करती है। भाई मैंने खुद ने पढ़ाई थी ये ज्योग्राफी का नदियाँ और भौतिक प्रदेश, राजस्थान का भौतिक प्रदेश और नदियाँ मैंने खुद ने पढ़ाई हैं। इतना शानदार तरीके से पढ़ा दिया, मतलब कुछ छूटेगा छूटा ही नहीं। चंबल कहाँ से प्रवेश कर रही है, कहाँ से निकल रही है, निकल मतलब राजस्थान में प्रवेश करने से पहले वो कितनी लंबी बह चुकी होती है, राजस्थान में प्रवेश करने के बाद कौन कौन से जिले में बहती है, सबसे लंबाई कौन से जिले में है उसकी, उसके ऊपर कौन कौन से बांध है, उससे सबसे ज़्यादा फायदा कौन से जिले को हो रहा है। ठीक है, मैंने सारा सब कुछ बता दिया। ठीक है, तो चौरासीगढ़ से, जो चौरासीगढ़ कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ में है नीचे। उसके बाद राजस्थान के निम्न में से किस जिले में द्वितीय वायु ऊर्जा प्लांट स्थापित किया गया? वो है प्रतापगढ़। कहाँ पर है? प्रतापगढ़ में। उसके बाद देखो भाई, यहाँ पर आपको मिलान करना है कि कौन सा कुछ से सुमेलित नहीं है। हमें क्या बताना है कि यहाँ पर सुमेलित नहीं है। तो देखो भाई लोगों, यहाँ पर तीन बातें सुमेलित हैं। माही बजाज सागर परियोजना राजस्थान गुजरात, गंग नहर गंगानगर बीकानेर, व्यास परियोजना राजस्थान पंजाब हरियाणा। ठीक है, बात बात रही सिद्धमुख परियोजना की, तो जो सिद्धमुख परियोजना है वो यहाँ पर गलत है। उसके बाद में यहाँ पर मिलान करवा रहा है कि कौन सा किससे संबंधित है। देखो जस्ता सीसा जावर बिल्कुल सही है, तांबा की खान खेतड़ी संगाना सही है, लोयस्क की खान नाथरा की पाल सही है। देखो टंगस्टन की खान है डेगाना, डेगाना एक खान है राजस्थान में, टंगस्टन के लिए बहुत फेमस है। कौन सी? डेगाना। यहाँ पर सही आंसर ये है क्योंकि इसका मिलान सही नहीं है। उसके बाद देखें हम, नीली क्रांति किससे संबंधित है? मत्स्य पालन से संबंधित है। उसके बाद हम बात करें कि कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। सुमेलित नहीं है भाई कौन सा? अरे भेड़ की दो नस्ल दी हुई है यहाँ पर, बागड़ी और मारवाड़ी। बकरी की दो नस्ल दी हुई है, जमुनापुरी, जमुनापुरी और जारवाली। ऊंट की दो नस्ल दी हुई है, गोमत और बीकानेरी। ये दोनों गाय की नस्ल नहीं है। मुर्रा हरियाणवी क्या है? मुर्रा किसकी नस्ल है? भैंस की नस्ल है। किसकी? भैंस की। मुर्रा भैंस बहुत अच्छी क्वालिटी की भैंस मानी जाती है। उसके बाद राजस्थान का प्रति व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व पूछा है, कितना है भाई साहब? 200 है। राजस्थान का जनसंख्या घनत्व कितना है? 200 है। उसके बाद देखो यहाँ पर पूछा है कि कौन सा युग में सही सुमेलित है, नीचे दिए युग में, में से कौन सा युग में सही है। तो सोने का काम, सोने का काम हरी मीनाकारी के साथ कहाँ पर? नाथद्वारा में। ऑप्शन बी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है यहाँ पर। उसके बाद थोड़ा सा आगे चलो भाई लोगों, इक्यासी पर चलते हैं कि निम्न में से कौन सा एक उपाय मृदा संरक्षण का नहीं है। तो मृदा संरक्षण का उपाय कौन सा नहीं है? एनिकट निर्माण भी है, मृदा संरक्षण होता है, वृक्षारोपण से मृदा संरक्षण होता है, फलों की हेराफेरी, फसलों की हेराफेरी का मतलब होता है फसल बदल बदल कर लगाना, उससे भी क्या होता है, मृदा संरक्षण होता है। लेकिन अत्यधिक जलापूर्ति से मृदा संरक्षण नहीं होता। जब आप खेत में ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में जल दोगे तो क्या होता है, उसका मृदा का अपरदन बढ़ जाने लग जाता है, मृदा का क्षरण होने लग जाता है। ठीक है, उसके बाद मैं बात करूँ कि निम्न में से कौन सी योजना विशेष क्षेत्रीय विकास कार्यक्रम में सम्मिलित नहीं है। तो ये तीन योजना है, मरु विकास कार्यक्रम, अरावली विकास कार्यक्रम, मेवात क्षेत्र विकास कार्यक्रम। ये किससे संबंधित है? विशेष क्षेत्रीय विकास कार्यक्रम से संबंधित है, नहीं है कौन सी सामाजिक वानिकी योजना। उसके बाद थोड़ा सा आगे चलो भाई लोगों, यहाँ पर लिखा हुआ है कॉम्बैटिंग डेजर्टिफिकेशन परियोजना, मरुस्थलीकरण संघर्ष परियोजना सीडीपी को किस वर्ष चालू किया गया? तो वो चालू किया गया था 2001 में। कब? 2001 में। सन 2020 में भीलवाड़ा मॉडल किस प्रकार के नियंत्रण प्रबंधन के लिए विख्यात था? वो था कोरोना नियंत्रण से रिलेटेड। राजस्थान के निम्नलिखित में से किस राज्यपाल राज्यपालों ने अपना कार्यकाल पूर्ण होने से पूर्व ही राज्यपाल पद से त्यागपत्र दे दिया था? तो वो है एक तो मदन लाल खुराना और दूसरा है प्रतिभा पाटिल। कौन कौन? मदन लाल खुराना और प्रतिभा पाटिल। उसके बाद बात की जाए डांग क्षेत्र विकास कार्यक्रम किस जिले समूह से संबंधित है? तो जो डांग क्षेत्र विकास कार्यक्रम है वो संबंधित है भाई साहब कौन कौन से? कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर और धौलपुर से। ठीक है, इसमें दो संभाग शामिल हैं, ये दोनों के दोनों संभाग दिए हुए हैं यहाँ पर। एक कोटा संभाग है जिसमें कोटा, बारा, बूंदी और झालावाड़ सम्मिलित है, और दूसरा संभाग है भरतपुर संभाग जिसमें भरतपुर, धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर शामिल है। राज्य विधानसभा, अगला क्वेश्चन देखो, राज्य विधानसभा में किस मंत्री परिषद में विश्वास के अभाव प्रकट करने संबंधित प्रस्ताव की सूचना है और साथ ही मंत्री परिषद में विश्वास व्यक्त करने वाला एक प्रस्ताव प्राप्त होता है तो पूर्ववर्तीता किस प्रस्ताव को होगी? तो वो होगी भाई साहब विश्वास प्रस्ताव को। किसको? विश्वास प्रस्ताव को। फिर थोड़ा आगे बात करते हैं, राजस्थान विधानसभा की निम्नलिखित में से किस समिति के सदस्यों की संख्या पूर्व निर्धारित नहीं होती? देखो, सामान्य प्रयोजन समिति, सामान्य प्रयोजन संबंधित जो समिति है उसके सदस्यों की संख्या पूर्व निर्धारित नहीं होती, लेकिन याचिका समिति, विशेषाधिकार समिति, सरकारी आश्वानों आश्वासनों से संबंधित समितियों की जो सदस्य संख्या होती है वो पहले से निर्धारित होती है, सिवाय छोड़कर किसको? सामान्य प्रयोजन संबंधी समिति को।
उसके बाद मैं बात करूं निम्नलिखित में से किस राजस्थान, किसने राजस्थान में सबसे अधिक बार मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली? तो देखो भाई, भैरव सिंह सुखोड़िया ने, सुखाड़िया ने चार बार ली, अशोक गहलोत ने तीन बार ली, भैरव सिंह जी ने तीन बार ली और वसुंधरा राजे ने दो बार। ठीक है, उसके बाद मैं बात करूं आगे, निम्नलिखित में से राजस्थान के कौन से मुख्य सचिव राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य रह चुके हैं? तो वो है सावलदान, सावल दान उज्जवल। राजस्थान के निम्नलिखित में से कौन से संवैधानिक पदाधिकारी राज्यपाल द्वारा नियुक्त किए जाते हैं लेकिन उन्हें राज्यपाल द्वारा हटाया नहीं जा सकता? तो ध्यान रखना भाई साहब, राज्य निर्वाचन आयोग का अध्यक्ष और राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य, इनको राज्यपाल नियुक्त तो करता है लेकिन इनको हटा कौन सकता है? राष्ट्रपति। राज्यपाल इनको नहीं हटा सकता। जबकि जो महाधिवक्ता होता है उसको राज्यपाल नियुक्त भी कर सकता है और राज्यपाल हटा भी सकता है। राजस्थान उच्च न्यायालयों की जयपुर पीठ ने उच्च न्यायालय राजस्थान जयपुर में स्थायी पीठ की स्थापना आदेश उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत अपना कार्य कब प्रारंभ किया था? तो वो किया था 31 जनवरी 1977 को। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसने कार्य प्रारंभ कब किया था? जयपुर खंडपीठ ने अपना काम शुरू कब किया था? 31 जनवरी 1977 को। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 3 दिसंबर 1976 को। निम्नलिखित में से किसने राजस्थान में कार्यवाहक राज्यपाल या अतिरिक्त प्रभार वाले राज्यपाल के रूप में कार्य नहीं किया? तो वो है सुखदेव प्रसाद। बाकी इन तीनों ने कार्य किया था। कौन कौन? श्री मिलाप चंद जैन, श्री धनिक लाल मंडल <clears throat> और न्यायाधीश डीपी गुप्ता। राजस्थान मानवाधिकार आयोग मानवाधिकार के उल्लंघनों की शिकायतों की जांच कर सकता है। किससे? भाई साहब तीनों आएगा यहाँ पर। स्व प्रेरणा से किसी पीड़ित द्वारा उसे अर्जी प्रस्तुत किए जाने पर, किसी पीड़ित की ओर से किसी व्यक्ति द्वारा उसे अर्जी प्रस्तुत किए जाने पर, मतलब तीनों बातें सही हैं। उसके बाद बताता हूं मैं आगे थोड़ा। लोकायुक्त में, लोकायुक्त में एक लोक सेवक के विरुद्ध कितने वर्ष पुराने मामलों की शिकायत नहीं की जा सकती? पांच साल से अधिक मामलों की शिकायत नहीं की जा सकती। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला राजस्थान उच्च न्यायालय की जयपुर पीठ के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता? तो वो है भीलवाड़ा। तो भीलवाड़ा किस में आता है? वो जोधपुर पीठ के अंदर आता है। ठीक है, उसके बाद मैं बात करूं निम्नलिखित में से कौन सा कथन राजस्थान विधानसभा में लोक महत्व के किसी विषय पर स्थगन प्रस्ताव के संदर्भ में सही नहीं है? तो यहाँ पर सही कौन सा नहीं है भाई? यहाँ पर ये चारों के चारों सही है। सही नहीं है तो कौन सा नहीं है? वो सही नहीं है ये कि एक ही बैठक में एक से अधिक ऐसा प्रस्ताव नहीं किया जाएगा, एक से अधिक ऐसा प्रस्ताव नहीं किया जाएगा, ये बात गलत है। यहाँ पर सही क्या है कि एक ही बैठक में दो से अधिक प्रस्ताव नहीं किया जाएगा। एक तो किया जा सकता है लेकिन दो से अधिक नहीं होना चाहिए, मतलब दो भी हो सकता है और एक भी हो सकता है। बाकी ये तीनों बातें ऑलरेडी सही हैं।
निम्नलिखित में से किसे जिले के प्रमुख जनगणना अधिकारी माना जाता है? तो वो है कौन? जिला कलेक्टर को। किसको? जिला कलेक्टर को जिला का प्रमुख जनगणना अधिकारी माना जाता है। उसके बाद मैं बता दूं प्यारे साथियों, ग्राम सभा की किसी बैठक में संकल्प पारित करने के लिए आवश्यक संख्या है बैठक में उपस्थित और मत देने वाले ग्राम सभा के सदस्यों का बहुमत। और लास्ट का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से राजस्थान के किन संभागों के अधीन जिलों की संख्या समान है? तो वो है जोधपुर और उदयपुर में। किसमें? जोधपुर और उदयपुर में। तो आप बताओ पेपर कैसा था? बिल्कुल एवरेज पेपर था, बहुत शानदार पेपर था, ठीक है, बहुत ही गजब का पेपर आया था। एक तरीके से मैं ओवरऑल बोलूँ तो पेपर इतना शानदार आया था, मोस्टली सभी का क्वेश्चन सही हुए होंगे, ठीक है। इसके अलावा मैं बता दूं भाई लोगों, अभी टाइम है, बैच ले सकते हो। आपको अच्छा लग रहा है कि चलो हमें ले लेना चाहिए तो आप ले सकते हो। मोस्टली ज़्यादा से ज़्यादा लोग खरीदें, इसलिए मैंने इसका जो चार्ज है मात्र तीन सौ रुपये कर रखा है। तीन सौ रुपये में आपको कंप्लीट करंट पिचहत्तर सौ अति महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, करंट का एक भी क्वेश्चन वहां से बाहर नहीं जाएगा। पिचहत्तर सौ जो क्वेश्चन दूंगा वो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। बिल्कुल आसानी से यदि आप मेरे को कंटेंट को पढ़ सकते हो आसानी से भाई साहब, यदि इस तरीके का पेपर आता है नब्बे प्लस क्वेश्चन सही कर सकते हो, क्योंकि इस बंदे ने भी बयासी क्वेश्चन सही किए हैं, मतलब इकतालीस नंबर आ रहे हैं इनके, ठीक है। इंटरव्यू कॉल हंड्रेड परसेंट होगा इनका पेपर, सब्जेक्टिव पेपर बहुत स्ट्रॉन्ग है, और जैसे इंटरव्यू कॉल होगा मैं तुरंत उसका भी वीडियो बनाऊंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। तो आप बैच ज्वाइन कर सकते हो बेझिझक होकर, बहुत शानदार तरीके का स्कोर करने के लिए थोड़ा विश्वास करो, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद मेरे प्यारे साथियों, थैंक्स देखने के लिए, बाय। और ऐसे बने रहो, बहुत शानदार तरीके से तैयारी करेंगे, बहुत तगड़ा धमाल मचाएंगे, ठीक है।